काफी टाइम बाद एक ऐसी मूवी देखने को मिली है जिसको देखकर दिल गार्डन गार्डन हो गया। Bullet Train जिसकी लेंथ है तकरीबन दो घंटे के आसपास रखी गई है। और इस मूवी की अगर कहानी की बात करें तो देखिए बहुत एक सिंपल सी स्टोरी है दिखने दिखने में ऊपर के तौर पर, लेकिन जब आप इस मूवी को पूरी मूवी देखते हो तो आपको लगता है कि यार इतना ज़्यादा इसके ऊपर दिमाग खर्च किया गया है। तो स्टोरी की बात कर लेते हैं। तो एक व्यक्ति जिसका नाम होता है Ladybug, जिसको प्ले किया गया है Brad Pitt के द्वारा। अब Ladybug को Ladybug Ladybug को एक काम दिया जाता है कि उसे Bullet Train में चढ़ना है और वहां पर एक ब्रीफकेस को उठाकर उसे अगले स्टेशन पर बस उतर जाना है। एक्चुअल में Ladybug को किसी और व्यक्ति की जगह पर उस Bullet Train में भेजा जाता है। अब ये सारी बातें जो हैं वो तमाम बातें कहीं ना कहीं लिंक हैं, वो मैं यहाँ बता नहीं सकता। अब यहाँ पर जब Brad Pitt यानी कि जो Ladybug है Bullet Train में चढ़ता है उतर, और फिर वहां पर अगले स्टेशन पर उतरने की जैसे वो कोशिश करता है और नहीं उतर पाता, और फिर पता चलता है कि उस ट्रेन के अंदर बहुत सारे लोग उस बैग के पीछे पड़े हैं और उनका कैसे एक दूसरे से कनेक्शन है कैसे नहीं है। इन तमाम बातों के ऊपर जैसे जैसे ये मूवी आगे बढ़ती है और एक तरीके से राज खोलती चलती है, वो और ज़्यादा इंटरेस्ट क्रिएट होने लगता है। काबिलियत तारीफ है इस मूवी की कहानी लिखने वाले की या फिर इस मूवी के मेकर्स की कि उन्होंने सारे करेक्टर्स को, जो भी इस मूवी के अंदर हो रहे सीन हैं, उनको कैसे हर एक सीन के साथ इंटरलिंक किया है, पीछे से कैसे उनका कनेक्शन दिखाया गया है, और इसमें किस्मत यानी कि जो एक भाग्य अच्छा है बुरा है उसका हमारी लाइफ पे कैसे असर पड़ता है, इस बात को बहुत बढ़िया तरीके से इन्होंने रिप्रेजेंट किया। मतलब वो वाली चीज देखकर काफी मजा आता है और सच में मुझे मूवी की कहानी बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और मजा आया मुझे इस मूवी को देखकर। इसके अलावा मूवी के अंदर जो करेक्टर हैं वो भी बहुत ज्यादा आप लोगों को पसंद आने वाले हैं, मुझे बहुत पसंद आए। इस मूवी के अंदर दो करेक्टर्स हैं, दो भाई हैं, ट्विन कह रहे हैं लेकिन एक्चुअल वो ट्विन होते नहीं है, दूसरा एक उनका वे होता है कहने का, जब आप मूवी देखेंगे तब समझ जाओगे। उनका करेक्टर मुझे काफी वो पसंद आया क्योंकि वो कैसे एक दूसरे से नोक झोंक करते हैं और फिर एक फनी वे में ये कैसे अपने सामने आने वाले कातिल, मतलब कि जो भी इंसान इनके सामने आता है, जो भी इनके रास्ते में आता है, कैसे उसको मार देते हैं बिना बेझिझक। तो वो वाला जिस तरीके से दिखाया जाता है, मतलब सोचा नहीं होता कि एक फनी अंदाज में कैसे कत्ल कर देंगे, तो ये कॉम्बिनेशन आता है ना, वो देखकर आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है। इसके अलावा जो मूवी के अंदर एक्शन सीक्वेंसेस है वो आपको बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं, मतलब सारी चीजें ही पसंद आने वाली हैं। कॉमेडी जैसे इस तरीके की मूवी में रखी गई है, ऐसा लगेगा यार ये वाली जो कॉमेडी है आपने कहीं नहीं देखी, और एक्चुअल में ऐसा मुझे फील हुआ कि मैंने कहीं पर वो उस तरीके की कॉमेडी नहीं देखी थी। कहीं कहीं ऐसे फाइटिंग सीन हो रहे थे, उस फाइटिंग सीन के बीच में जैसे एक फोन का बजना और फिर वहां पर जो कन्वर्सेशन हो रही है वो देखकर मुझे बहुत ज्यादा हंसी आई थी। मतलब वो मैं आपको बताने का तो मन है, लेकिन फिर वही बात आती है कि स्पॉइलर देकर आपका इंटरेस्ट खराब मैं नहीं करना चाहता हूं।
और यहाँ पर इसमें जो Bullet Train का एक कॉन्सेप्ट रखा गया है उसको भी बहुत अच्छे से यूज किया गया है। लास्ट में जाके जिस तरीके का Bullet Train का हाल कर देते हैं ना यार, वो देखकर आनंद आ जाता है। इसके अलावा मूवी में जो एक्शन सीक्वेंस मैं आपको बता चुका हूँ बहुत बढ़िया है, स्टोरी बहुत बढ़िया है, कैरेक्टर्स के काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। और जैसे जैसे मूवी आगे बढ़ रही है, कैसे एक दूसरे से लिंक है, सीन जो इसके अंदर जो दिखाए जाते हैं वो कैसे एक दूसरे से लिंक होते हैं, पीछे से उनका क्या कनेक्शन होता है, तो जब ये सारे सामने आते हैं और कैरेक्टर के पीछे के जो राज हैं वो आपके जब सामने आते हैं, सस्पेंस आपके सामने आते हैं, मूवी के अंदर जो आपका इंटरेस्ट है वो बढ़ता है, कम बिल्कुल भी नहीं होता। सच कहूँ यार, जब मूवी देखकर मैं बाहर निकला एकदम बिल्कुल फ्रेश था कि यार इतनी अच्छी मूवी मैंने देखी है। और इन जैसी मूवीज के ऊपर जब आप पैसा खर्च करते हैं तो सच में दिल खुश हो जाता है कि हाँ यार सच में कुछ अच्छी चीज़ देख कर आए हैं, कुछ बढ़िया चीज़ हमने गेन गेन तो मतलब कि क्या एक एंटरटेनमेंट गेन किया है। और जितनी देर हम मूवी के अंदर रहे एक स्माइल हमारे फेस पे रही, सस्पेंस आए, हम हैरान भी हुए, एक्शन सीक्वेंस देखे, वॉयलेंस इसके अंदर है, ज्यादा वॉयलेंस नहीं है लेकिन है अच्छे खासे लेवल के वॉयलेंस, जिस तरीके से इसमें मार काट दिखाई जाती है उन्होंने कंजूसी नहीं की है। और वीएफएक्स जिस तरीके के इसमें दिखाए गए हैं वो भी बहुत बढ़िया हैं। इतनी सारी अच्छी बातें मैंने आप लोगों को गिना दी, फिर आते हैं कि, कि कमियां। देखो यार ओवरऑल मुझे मूवी के अंदर कहीं पर भी कोई कमी नजर नहीं आई, मुझे तो देखो नजर नहीं है, शायद आप लोग इसको देखें तो शायद आपको नजर आए। मुझे तो मूवी काफी ज्यादा पसंद आई, मैंने मूवी को बहुत इंजॉय किया। जैसे मैंने कहा ना, जब थिएटर से बाहर निकला तो एकदम ऐसा फ्रेश फील किया, ऐसा लगा कि यार बहुत बढ़िया चीज़ मैंने देखी है, कहीं पर भी कोई थकान नहीं थी, कोई रिग्रेट नहीं था कभी हाँ भी मैंने अपने पैसे ऐसी जगह खर्च कर दिए, जैसे हाल ही में जैसे शमशेरा मूवी थी, या फिर मैं बात करूँ एक और मूवी थी, मैं उसका नाम भूल नहीं रहा हूँ, भूल रहा हूँ, मतलब अच्छी बात है भूल रहा हूँ, एक कचरा मूवी थी, एक था एक विलन भी, एक विलन रिटर्न करके, वो इतनी कचरा मूवी, इन, इन मूवीज के ऊपर जब पैसे खर्च होते हैं तो गुस्सा ही बहुत आता है। तो वो फैली फीलिंग आपको लोगों को बिल्कुल भी नहीं आने वाली है, एकदम फ्रेश कंटेंट आपको देखने को मिलेगा, story wise, action wise, comedy wise, हर एक एंगल से। मेरी तरफ से देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 8.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी। हाँ, वॉयलेंस की अगर मैं बात करूं तो देखो इसमें वॉयलेंस है, अच्छे खासे लेवल के नहीं है लेकिन है वॉयलेंस, काट पार्ट इसके अंदर दिखाई गई है। हिंदी वर्जन मैंने इसका देखा है तो हिंदी डबिंग मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। कंपेयर मैं इंग्लिश से कर नहीं सकता क्योंकि यार देखो इंग्लिश को देखने वाले पैसे अपने पास थे नहीं, एक ही टाइम की मूवी देख सकता हूँ कि भैया ये तो इंग्लिश में देख लूँ या फिर हिंदी में देख लूँ, तो हिंदी में देखना मैं ज़्यादा प्रेफर कर लेता हूँ। तो भाई हिंदी वर्जन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। जैसे आप लोग अगर देखना चाहे तो हिंदी में, इंग्लिश में, वो आपकी इच्छा है, आप जिसमें देखना चाहें। इंग्लिश में, हिंदी में अच्छी तो ऑब्वियसली इंग्लिश में आपको पसंद ही आने वाली है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।